Good morning everyone, आपके लिए आज फिर से मैं हाजिर हो गई हूँ। जैसा कि मैंने बोला था कि मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को सुबह सात बजे क्लासेस आपकी Art and culture की आया करेंगी, तो इसीलिए आज मंडे को मैं आपके लिए उपलब्ध हो गई हूँ। I hope आपने लास्ट फ्राइडे का जो लेक्चर था, एक अलग तरीके से जिसका प्रेजेंटेशन था, आपको पसंद आया होगा। आपकी अभी तक की प्रतिक्रिया से तो लग रहा है आपको अच्छा लगा है। आपका अगर कोई सुझाव हो तो मुझे टेलीग्राम पर ज़रूर दें, और टेलीग्राम की आईडी भी यही रहती है। क्यों आप इतना पूछते हैं कि टेलीग्राम की आईडी बता दीजिए मैम, फिर आप कहते हैं मैम आप रिप्लाई नहीं करती हैं। ऐसा नहीं है बच्चों, यहाँ पर ऑलरेडी फर्स्ट फ्रंट पे ही आप देखेंगे पेज पर मेंशन होता है, तो ज़रा सा वीडियो को आगे पीछे करके देख लिया करिए कहाँ पर टेलीग्राम आईडी है, तो वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ उपलब्ध हो जाया करेगी। जिन बच्चों को अभी तक नहीं मिली है उनको दोबारा वो मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं उनको दोबारा भी दे दूंगी। और अगर अभी तक भी जो लोग नहीं उठे प्लीज़ जल्दी से उठ जाइए। सुबह सुबह जल्दी उठना अच्छी बात होती है, और अच्छी बात इसलिए भी अभी है क्योंकि Art and culture की क्लासेस चल रही हैं, तो साथ साथ में नोट्स बनाते जाइए, आपको भी अच्छा लगेगा। वन टू वन आप प्रश्न भी कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, मैं जल्द से जल्द उसका रिप्लाई कर दूंगी। चलिए फिलहाल आज की बात करते हैं। अभी तक हमने हड़प्पा स्थापत्य कला को लास्ट वीडियो में पढ़ा, फिर हमने शास्त्रीय नृत्य को भी देखा था, देखा था ना आपने? नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। इसके बाद आज हम यहाँ पर स्तूप स्थापत्य, स्तूप स्थापत्य के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखते हैं कैसे भिन्न है। स्थापत्य कला में ही एक अगला पड़ाव है ये स्तूप स्थापत्य कला। आइए फॉलो करने की बाद, जैसा मैंने बताया कि मेरी आईडीज यहाँ पर सोशल मीडिया पर आपको यहाँ फॉलो कर सकते हैं। और ये रहा मेरा टेलीग्राम आईडी Shilpi Verma twenty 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 two, माफ़ी चाहती हूँ ट्वेंटी टू। तो यहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर पीडीएफ आपको मिल जाएगी। वहाँ पर ग्रुप डिस्कशन भी होता है, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप चाहें कि आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं वहाँ पर। इसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हमारा थर्ड बैच स्टार्ट होने वाला है, हालांकि आज से स्टार्ट होने वाला है शाम को छः बजे से, थर्ड अप्रैल, आज थर्ड अप्रैल है ना, तो आज से शुरू हो रहा है। तो अगर अभी तक आपने एडमिशन नहीं लिया है तो इसमें ले सकते हैं। आप मेरा कोड एस वी लाइव इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें मात्र आपको फीस अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राप्त हो जाएगी। इससे सस्ता क्या ही लेंगे आप, है ना, इतनी बड़ी तैयारी के लिए इतना तो बनता है। फिलहाल अगर एडमिशन नहीं लिया है तो ले लीजिए, ताकि हर टीचर से, हर फैकल्टी से आप direct one on one question कर सकेंगे। आइए नेक्स्ट मूव करते हैं, आते हैं आज के अपने टॉपिक पर, स्तूप स्थापत्य। स्थापत्य हमने पढ़ा, आर्किटेक्चर क्या होता है। इसके बाद स्तूप की बात करें, स्तूप क्या होते हैं, किससे संबंधित होते हैं, किसके शासनकाल में सबसे ज्यादा बनवाए गए, कहाँ कहाँ इसके साक्ष्य मिले हैं, इत्यादि चीजों को पढ़ना है, क्योंकि प्री और मेंस दोनों के हिसाब से ये टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, ठीक है। यहाँ पर क्या है, फैक्ट्स ध्यान रखने होते हैं। Art and culture अगर आप पढ़ेंगे तो पढ़ नहीं पाएंगे, आपको उसे इंटरेस्ट के साथ जो है इंटरेस्ट डेवलप करना होगा उसको पढ़ते वक्त, ठीक है। तो यहाँ पर इन चीज़ों को लेकर आई हूँ मैं। फिलहाल स्तूप के शाब्दिक अर्थ क्या होता है, ढेर या ढूहा, ठीक है, एक सिंपल सा वर्ड है ये। इसका निर्माण पूजा के उद्देश्य से किया जाता है। बेसिकली आप देखेंगे स्तूप जो है वो बौद्ध से संबंधित बनाए गए हैं, पूजा स्थल बनाया गया है। वहां पर कहते हैं कि बुद्ध या उनके शिष्यों के जो मरणोपरांत जो शारीरिक अवशेष होते हैं उनको वहां पर रखा जाता है, तो बहुत ही पवित्र स्थल माना जाता है, इसीलिए पूजा स्थल उसका नाम दिया गया है। ठीक है, ये कैसा होता है, अब भाई एक स्ट्रक्चर है तो स्ट्रक्चर का पूरा बिल्डिंग बताएंगे, एक्सप्लेन करेंगे कि कैसा होता है। तो ये अर्ध गोलाकार गुंबद की तरह होता है बच्चों, तो उल्टे कटोरे के समान ये होता है। आगे हम देखेंगे। ठीक है, इसमें क्या होता है, जिसके अंदर बुद्ध के अवशेष और उनकी राख को यहाँ पर सुरक्षित रखा जाता है, उस तरह से उसकी पूजा की जाती है। मौर्य काल से पहले बुद्ध के अवशेषों से निर्मित आठ स्तूपों में से वर्तमान में एक पिपरहवा स्तूप के ही अवशेष मिले हैं। तो ये पिपरहवा आपका कहाँ है, uttar pradesh में है ना, तो ये आपको स्तूप मिला है। ऐसा माना जाता है कि अशोक ने जो है ये जो आठ स्तूप थे उसमें से सात स्तूपों को तुड़वाया और वहां से उनके जो अवशेष थे उनके कलश को निकलवा के फिर धीरे धीरे आप देखेंगे चौरासी हजार स्तूप, सबसे ज्यादा स्तूपों का निर्माण अशोक के ही शासनकाल में हुआ है। मौर्य काल में आप देखेंगे सबसे ज्यादा स्तूप आपको देखने को मिलते हैं, सबसे ज्यादा प्रचलन यहाँ पर देखने को मिलता है। तुड़वाया, फिर बनवाया, फिर कोई नया शासक आया, फिर उसने तुड़वाया, तो अपनी अपनी जो है तुड़वा कर उन्होंने नए नए ढंग से उसको बनवाना शुरू किया। जैसे जैसे समय आया उसमें परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। इतिहास भाई इसीलिए तो उन्होंने करवाया कि हमारे समय पर हमारे तरीके से उस चीज़ का निर्माण हो। ठीक है, तो अशोक के अशोक जो है सम्राट अशोक के समय पे सबसे ज्यादा स्तूप आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, पहले भी हुए हैं लेकिन अशोक के आने के बाद ये प्रचलन काफी कहते हैं ट्रेंडी हो गया था एक तरीके से। अशोक के शासनकाल में चौरासी हजार स्तूपों का इन्होंने निर्माण कराया था। तो सबसे ज्यादा निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? अशोक के शासनकाल में। प्रश्न यही से बनता है, स्टेटमेंट यहीं से आता है। ठीक है, इसके बाद स्तूप के अंग देख लेते हैं। भाई अब कोई स्ट्रक्चर आप पढ़ रहे हैं ना, अब कैसे पता चलेगा भैया अब यहाँ पर इतने अवशेषों को रखा जाता था, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है? हर चीज को यहाँ पर हम खोलेंगे। यही जो चीजें यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करूंगी यही आपके पूरे लेक्चर का बेस है बच्चों, तभी आप समझ पाएंगे कि सांची के स्तूप की मैं बात कर रही हूँ, भरत स्तूप की क्या बात कर रही हूँ, वो कैसे एक दूसरे से भिन्न है, क्या उसकी विशेषताएं, क्या भिन्नताएं हैं, इसको जरा यहाँ नजर डालते हैं। स्तूप एक अर्धवृत्ताकार होता है, यहाँ पर आप देखेंगे स्तूप एक अर्धवृत्ताकार संरचना होती है, ठीक है, अंड जिसको बोलते हैं। इसके बाद इस स्तूप पर तीन छत्र होते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये छत्र जो है ना ये यत्री है, ठीक है, ये इसका यत्री है, इसके ऊपर तीन छत्र ऐसे बने हुए हैं। इसको क्या बोला जाता है, याद रखिए, यहाँ से प्रश्न डायरेक्ट पीटी में कई बार आया है। तो बौद्ध जो है त्रिरत्नों का प्रतीक है, ठीक है, बौद्ध त्रिरत्नों का प्रतीक है, जिसमें आप देखेंगे बुद्ध, धम्म और संघ। ये जो तीन छत्र है क्या है, बुद्ध, धम्म और धम्म और ये क्या है, संघ है आपका। क्लियर है। इसके बाद कहते हैं इसके शीर्ष पर जो है हर्मिका।
हर्मिका आप देखेंगे किसी भी स्तूप की सबसे पवित्र स्थल माना जाता है। ये आपका चौकोर रूप में इस तरह से हर्मिका होता है, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये हर्मिका होता है, सबसे पवित्र स्थान स्तूप का माना जाता है, जहाँ बुद्ध और किसी शिष्य के अवशेष रखे जाते हैं। ये इस, इस क्यों होता है इतना इम्पोर्टेंट और क्यों इतना पवित्र माना जाता है? क्योंकि जिस उद्देश्य से बच्चों इसको बनाया जा रहा है, वहां पर शारीरिक अवशेषों को, उनकी राग को, उनके नाखून को, उनके बालों को, इस तरह के जो हड्डियां हैं उनकी बची हुई, उनको वहां पर सुरक्षित रखा जाता है। तो सबसे ऊंचा स्थान इसको दिया गया है। इसको और रूपों में अगर देखा जाए तो कई विद्वानों ने इस तरह से भी इसका वर्णन किया है कि ये जो स्तूप का ये हिस्सा होता है, ये मानो पृथ्वी है, पृथ्वी का प्रतीक बताया गया है। वहीं आप देखेंगे इसका जो ये मेदी होती है, ये जो हिस्सा होता है मेदी, ये कहते हैं अंतरिक्ष का प्रतीक है। वहीं हर्मिका कहते हैं स्वर्ग का प्रतीक है। स्वर्ग क्यों? क्योंकि इसमें सबसे पवित्र स्थान के रूप में इसको जाना जाता है। तो भाई पवित्र स्थान को हम कहीं ना कहीं स्वर्ग के साथ लिंक कर देते हैं, क्योंकि दोनों बहुत पॉजिटिव पॉइंट्स हो जाते हैं। तो हर्मिका जो है इसको स्वर्ग का प्रतीक बताया गया है, ठीक है। याद रखने के लिए आपको ऐसे रखना है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो हर्मिका के मध्य में एक यष्टि, हमने बताया अभी ये यष्टि होता है, इसके ऊपर छतरी होती है, ठीक है, इसके छत्र होते हैं और ये जो छत्र है वो श्रद्धा, सम्मान और उदारता के प्रतीक होते हैं। किसके? श्रद्धा, सम्मान और उदारता, जैसे अभी हमने आगे देखा था। इसके बाद कहते हैं इसके आसपास जो है यहाँ पर प्रदक्षिणा पथ होता है, ठीक है, यहाँ पर ये प्रदक्षिणा पथ होता है जहाँ पर जो श्रद्धालु हैं वहां पर परिक्रमा करते हैं। तो ये प्रदक्षिणा पथ आपका इस तरह से यहाँ पर ये होता है, ठीक है, ये प्रदक्षिणा पथ है आपका यहाँ पर। नहीं जैसे मंदिर वगैरह में हम जाते हैं या फिर गिरजाघर में जाते हैं तो वहां पर कैसे गोल गोल परिक्रमा करते हैं, तो इसको बनाया गया है। और कहते हैं ये पूरी संरचना एक वेदिका से घिरी होती है जहाँ तोरण द्वार या प्रवेश द्वार बनाया जाता है। ये क्या आपकी होती है? ये वेदिकाएं होती है, ठीक है। ये आपके तोरण द्वार है बच्चों, ये आपका क्या है? तोरण द्वार है। और वेदिका को हमेशा अंड से थोड़ा दूर बनाया जाता है ताकि वो पवित्रता जो है वो बनी रहे, ताकि इसमें कोई ज्यादा टच ना हो, तो उसको थोड़ा सा डिस्टेंस पे यहाँ पर वेदिका को बनाया जाता है। ये आपका वेदिका है। तो जैसे जैसे शासक आएंगे उस हिसाब से कभी इसमें लकड़ी का मिलेगा आपको, कभी पत्थर का बना मिलेगा, कभी संगमरमर का मिलेगा, इत्यादि चीजों से आपको मिलता रहेगा, ठीक है। इससे थोड़ा दूर बनाते हैं और इसके चार तोरण द्वार होते हैं। देखिए एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया और चौथा ये हो गया। ये तोरण द्वार बच्चों भी जब आप आगे देखेंगे तो ये प्रवेश द्वार होता है। इस पर आधारित मैंने एक शॉर्ट्स भी बनाया है और आप जाके देखिएगा उसको, ठीक है, सांची के स्तूप पर। तो तोरण द्वार पर अलंकरण की प्रधानता होती है जिसमें चित्रों के माध्यम से कथानक का अंकन किया जाता है। अब देखिए इतिहास के बारे में कैसे पता चलेगा, मैंने बोला जैसे पुरातात्विक साक्ष्यों से है, ठीक है, हमारे साहित्य से और हमारे चित्रकारी से, हमारा कलाकारी से पता चलेगा उस समय की परिस्थितियां क्या थी, तत्कालीन समय पे क्या होता था। तो उस समय की जो कलाकारियां थी उसको कैसे अलंकरण किया गया है, अलंकृत किया गया है चित्रों के माध्यम से, मूर्तियों के माध्यम से, तभी वहां पर समझाया गया पूरी उसको जो भी चीजें वहां पर चल रही थी उस समय पे, तब कैसे उसको पूरा उजागर करके एक कहानी क्रिएट की गई। भाई चित्रकार बोल के थोड़ी ना बताएगा, अपनी कलाकारी से बताएगा। तो मूर्ति के के द्वारा आप देखेंगे चित्रों के द्वारा उस तरह से अलंकरण किया गया, उस तरह से उसको उभारा गया है और बताया गया है उस समय की परिस्थितियों को। धीरे धीरे जब आप स्थापत्य में आगे बढ़ेंगे मंदिरों को तो और खूबसूरती से इसको समझ पाएंगे, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट मूव करते हैं यहाँ पर स्तूपों के प्रकार। अब कितने प्रकार के स्तूप थे आइए उसको समझ लेते हैं। जैसे शारीरिक स्तूप बच्चों होता था, तो इसमें क्या होता था कि बुद्ध और उनके शिष्य के जो अस्थियां होती थी उनको इसमें रखा जाता था हर्मिका में, जैसे अभी मैंने बताया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जैसे दांत हो गए, उनके नाखून हो गए, उनके बाल हो गए, इन सबको वहां पर रखा जाता था। यहाँ पर जब ऊपर आप देखेंगे हर्मिका में रखा जाता था। तो ये शारीरिक स्तूप याद रखिए, मेंस में बहुत काम आएगा आपके, ठीक है। पारिभौगिक स्तूप क्या होता है, तो बुद्ध के द्वारा जो भी चीजें उपयोग में लाई गई हैं उनके पूरे जीवन काल में, उनकी यात्राओं के दौरान, उनके शिक्षकों के शिक्षा के उपदेश के दौरान जो भी चीजें उन्होंने इस्तेमाल किया है, उपयोग किया है, उन चीजों को यहाँ पर रखा जाता है। जैसे भिक्षा पात्र हो गया, ठीक है, भिक्षा पात्र हो गया, चरण पादुका हो गया, आसन हो गया। क्यों भाई, पवित्र स्थल, हम जैसे मंदिर जाते हैं, मस्जिद जाते हैं, गिरजाघर जाते हैं, तो वहां पर इस तरह की कोई चीजें होती है ना जिनको हम ध्यान में रखकर उनका पूजा अर्चना पूजा अर्चना करते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि वर्शिप करते हैं, वर्शिप करते हैं। तो यहाँ पर वही चीजें हैं कि इन सब चीजों को रखकर उनको पवित्र स्थान बनाया गया है और लोग उस पर श्रद्धा रखते हैं और एक तरह से पूजा स्थान है, इसीलिए तो इन सब चीजों को वहां पर रखा जाता है, ठीक है। यहाँ तक चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर जैसे चार स्तूप की बात करें, उद्देश्य का, उद्देश्य का स्तूप क्या है, तो ये स्तूप बुद्ध के जीवन की घटनाओं से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए बनाया जाता है, जैसे bodhgya में, लुम्बिनी में, sarnath में और कुशीनगर में, ठीक है, इस तरह से बनाया गया है। एक्चुअली इसमें क्या कहा गया है कि बुद्ध के जीवन की घटनाएं, उनकी जो भी जीवन का जो दिनचर्या रही है, जो जो उन्होंने अपने जीवन काल में यात्राएं की हैं, उन सबको ध्यान में रखकर उसके प्रचार प्रसार के प्रसार प्रचार और प्रसार के लिए उस स्थान पर इसको बनवाया गया था, जैसे bodhgya, लुम्बिनी, sarnath और कुशीनगर में। अब पूजार्थक स्तूप, ये पूजा को ध्यान में रखते हुए, पूजा अर्चना के लिए, ध्यान करने के लिए इन स्तूपों का निर्माण कराया गया, श्रद्धालुओं के द्वारा बेसिकली बनवाया गया था, जैसे sarnath स्तूप और रुम्मिनदेई स्तूप को बनवाया गया था। ये याद रखिएगा कि शारीरिक स्तूप में कौन कौन से स्तूप है, उद्देश्य में उद्देश्य में कौन कौन से स्तूप है। इसके बाद जो प्रीवियस हमने पढ़ा है यहाँ पर शारीरिक और पारिभौगिक, तो ये सब चीजें याद रखना क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। आइए नेक्स्ट मूव करते हैं सांची स्तूप। तो पहला स्तूप जो कि आपका एमपी में है, सांची का स्तूप, ठीक है, तो इसको हम पढ़ने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से बहुत बार डायरेक्ट पीटी में भी और मेंस में भी प्रश्न पूछा गया है। यहाँ पर पिक्चर देख रहे हैं आप, <clears throat> इसको देख लीजिए। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं सांची का स्तूप। पहले तो ये समझिए सांची के स्तूप जो है वो तीन भागों में आप देखेंगे अलग अलग है। पहला जो सांची, तीन स्तूप है एक्चुअली सांची में, जो पहला है वो बुद्ध से ही, बुद्ध के अवशेषों से ही निर्मित किया गया है, बुद्ध के अवशेषों के लिए ही निर्मित किया गया है। दूसरा देखेंगे इसमें अशोक ने जो धर्म प्रचार प्रसार के लिए इसको बनाया। तीसरे में आप देखते हैं कि बुद्ध के जो शिष्य थे दो, बुद्ध के दो शिष्य सारिपुत्र और महा जो आप देखेंगे महामोदग्लान के लिए इसको बनाया गया था, ठीक है। तो दो उन शिष्यों को के अवशेषों को वहां पर रखा गया। तो इस तरह से तीन सांची के स्तूपों को बनाया गया है। अब यहाँ पर देखिए, madhya pradesh के रायसीना जिले में बेतवा नदी के तट पर कहाँ पर है ये ध्यान रखिएगा, अवस्थित है। प्राचीन साहित्य में इसे काकनार या चैत्यगिरी कहा गया है और इसे यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत घोषित किया गया है। ये इस अवस्था में है इसको कि विश्व विरासत जो है घोषित किया गया है यूनेस्को के द्वारा। तो क्या आप यहाँ पर बता सकते हैं कि और किन किन ऐसे आर्किटेक्चर को या कह कह सकते हैं ऐसे हेरिटेज को जो है यूनेस्को के अंतर्गत विश्व विरासत घोषित किया गया, बताइएगा कमेंट बॉक्स में। इसके बाद कह रहे हैं कि स्तूप के चार चारों द्वार बुद्ध के जीवन और जातक कथाओं से संबंधित घटनाओं को उकेरा गया है। इसमें जो द्वार जिसको मैंने तोरण बताया था, ठीक है भाई, स्ट्रक्चर हमने समझ लिया। अब सांची के स्तूप में वही चीज कह रहे हैं कि यहाँ पर जो ये बच्चों तोरण है ना, इसमें इनकी जातक कथाओं, जातक कथाएं मतलब क्या, पूर्व जन्म की, बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानियों को यहाँ पर उकेरा गया। कुछ लोग कहते हैं उनके पूर्व जन्म की कहानियां हैं, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जब जीवन काल के दौरान, मतलब जब वो जीवित थे बुद्ध, तो उस दौरान उन्होंने जो भी उपदेश दिए उनको वहां पर स्वयं इस तरह से उकेरा गया। अपनी अपनी कहानियां हैं, अपनी अपनी किंवदंतियां हैं, लेकिन यहाँ पर कहते हैं जातक कथा और उनसे संबंधित जो भी घटनाएं घटित हुई हैं उनके पूरे जीवन काल में, उसको यहाँ पर थोड़ा थोड़ा उकेरा गया है। अगर आपने वो शॉर्ट देखा होगा जिसमें मैंने लाफिंग बुद्धा के बारे में बताया था, तो आइए फिर से यहाँ समझ लेते हैं। आप यहाँ देखेंगे कि लाफिंग बुद्धा के कुछ कुछ अवशेष आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ऐसा क्यों है? सांची के स्तूप से लाफिंग बुद्धा का क्या लेना देना, कुछ लोग सोच रहे होंगे। तो देखिए <clears throat> जापान के एक जो कह सकते हैं बुद्ध को मानने, buddhisim को मानने वाले उनके शिष्य थे, होते ही नाम था जिनका। तो पहली बार जब वो आए, उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई तो उन्होंने बहुत जोर जोर से हंसना शुरू कर दिया। जब उनको आत्मज्ञान की प्राप्ति हुई तो उन्होंने उस वक्त निर्णय लिया कि चलो भाई अब मैं पूरे जीवन काल में सबको हंसाऊंगा और खुश रहने के लिए प्रेरित करूंगा। तो धीरे धीरे उनका नाम होते ही से क्या हो गया, लाफिंग बुद्धा हो गया। तो इस तरह से उनके चित्र को भी यहाँ पर उस दौरान उकारा उकेरा गया। आप देखिए कितनी बारीकी से छोटी छोटी चीजों को बताया गया है। तो ये सब आर्किटेक्चर हमारे इतिहास को बयां करता है, इसलिए इनको पढ़ना बहुत जरूरी है। बहुत कुछ हमेशा चीजें लिपिबद्ध हो ये जरूरी नहीं है। चित्र और क्या कहते हैं संगीत, नृत्य और आपका देखेंगे कि ये जो मूर्ति कला, ये सब बहुत कुछ बिना शब्द के बहुत कुछ बयां करते हैं। ठीक है, चार घटनाओं को उकेरा गया, जैसे इनके जन्म को, इनके बोधिसत्व की प्राप्ति को, ठीक है, धर्म चक्र प्रवर्तन को, महापरिनिर्वाण को, तो इन सबको यहाँ पर उकेरा गया है। यहाँ, यहाँ पर इन सब की कहानियों को बताया गया। महापरिनिर्वाण आप समझ रहे हैं, जिसमें ये सब मोह माया को त्याग कर जब दूसरों को भी ज्ञान देने के लिए प्रेरित करते हैं, वो सारी चीजों को यहाँ पर इसमें उकेरा गया है, इसमें बनाया गया है, इसको दर्शाया गया है। स्तूप का निर्माण मुख्यतः अशोक ने तीसरी सदी में किया था, लेकिन शुंग के शासनकाल में इसका आकार दो गुना कर दिया। जैसा मैंने बताया, जैसे जैसे शासक आएंगे अपने अपने क्रियाकलाप करेंगे और उसमें कुछ हस्तक्षेप करेंगे, अलग अलग तरह से उनका निर्माण कराएंगे, मतलब तोड़ मरोड़ के उसको अपने तरीके से करवाएंगे और बोल देंगे कि भाई इन्होंने निर्माण कराया। तो वही सारी कहानी है। यह बौद्ध धर्म की हीनयान शाखा से संबंधित है। आप समझिए, हीनयान और महायान, आपने सुना होगा बौद्ध धर्म में हीनयान और महायान दो शाखाएं हैं। तो हीनयान जो है वो पूरी तरह से बुद्ध को महापुरुष यानी कि प्रतीक के रूप में पूजा अर्चना करता है उनकी, लेकिन महायान हमेशा मूर्ति पूजा की बात करता है, बुद्ध की मूर्ति पूजन की बात करता है। तो हीनयान और महायान के डिफरेंस को समझिए और अच्छे से इसको पढ़िए ताकि, और हाँ एक चीज़ और, कुछ बच्चों की क्वेरी थी कि मैम क्या इससे पहले Art and culture पढ़ने से पहले एंशिएंट हिस्ट्री या कुछ हिस्ट्री का पार्ट पढ़ना चाहिए, ज़रूरी है? आप पर निर्भर करता है। मुझे लगता है यहाँ पर जो चीज़ें बताई जा रही है वो सफिशिएंट है। बहुत किताबों के पीछे मत भागिए, क्योंकि देखिए ज़्यादा खा लेने से चीज़ें डाइजेस्ट हो ये ज़रूरी नहीं है बच्चों। मैटर करता है कि कम पढ़िए अच्छा पढ़िए, है ना। ज़रूरी नहीं इस बुक से पढ़ना है उस बुक से पढ़ना है, नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। जितना यहाँ मिल रहा है बस उसको पढ़ लेंगे, उसको रिवाइज कर लेंगे, सफिशिएंट है। प्रश्न यहीं से आता है, ज़्यादा हाथ पैर मारेंगे तो सिर्फ तकलीफ होगी, समय व्यर्थ हो जाएगा आपका, तो वो नहीं करिए, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं भरत स्तूप। अच्छा एक चीज़ और, यहाँ पर आप इसको ध्यान से देखिए सांची के स्तूप को, और क्या आपको याद आ रहा है कि हमारी इंडियन करेंसी में किसी नोट में इसका पिक्चर छपा हुआ है? तो क्या कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी बताइए कि कौन सी करेंसी जो हमारी इंडियन करेंसी है, किस नोट में आपको ये जो है ये सांची का स्तूप देखने को मिलता है, ठीक है। ध्यान से बताइएगा भाई, पैसे तो सभी खर्च करते हैं, इतना तो नजर डाला ही होगा। हर जगह UPSC के एस्पिरेंट की हर जगह बाज की तरह नजर होनी चाहिए, पता नहीं कहाँ से UPSC प्रश्न पूछ ले, अनएक्सपेक्टेड है, तो हर जगह नजर गड़ाए रखिए अपनी। पढ़ाई के संबंधित में बात कर रही हूँ फिलहाल यहाँ पर। आइए भरत स्तूप की बात करते हैं। नेक्स्ट स्तूप है आपका भरत स्तूप, ठीक है। आप कहते हैं ये भी madhya pradesh के सतना में है, इसका निर्माण भी अशोक के शासनकाल में हुआ था, लेकिन शुंग काल में, ध्यान रखिए शुंग काल में इसका विकास हुआ, उन्होंने बनवाया, वो गए, शुंग काल में इसका और विकास हुआ और इसको अलग तरीके से बनवाया। इसकी खोज किसने की थी? तो अलेक्जेंडर कनिंघम ने 1873 में इसकी खोज की थी। किसकी? भरत स्तूप की खोज की थी, ठीक है। आप देखेंगे कि इस भरत स्तूप जो है इसके पूरी तरह से अवशेष जो है वो समाप्त हो चुके हैं अपने स्थान से, लेकिन कलकत्ता के आप देखते हैं कि संग्रहालय और प्रयागराज के संग्रहालय में अभी भी कुछ अवशेष हैं। ऐसा मैं क्यों इसको हाईलाइट कर रही हूँ? क्योंकि जब मैं एक्चुअली एक बार जब मैं कलकत्ता गई थी, मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जो मैंने अनुभव किया वो मैं आपके साथ साझा कर रही हूँ। मैंने जब देखा इसको, वहाँ पर जो म्यूजियम है वहाँ पर इसको रखा हुआ था, आप यकीन नहीं करेंगे उसको इतनी मजबूती से बनाया गया है कि आज भी उसके जो अंश बचे, जो अवशेष बचे हैं, वो आज भी उतने ही खूबसूरत हैं जितने वो अपने समय पर रहे होंगे। उसकी चमक ले लो, उसकी मजबूती ले लो, उसका कुछ भी आप अंश देखेंगे ना तो लगेगा कि वाकई जैसे आप वहीं खड़े होके देख रहे हैं। उसको इतनी खूबसूरती से बनाया गया था, इतनी मजबूती से कि तारीफ काबिल है। तो कभी मौका मिले तो जाके देखिएगा, प्रयागराज संग्रहालय और कलकत्ता संग्रहालय में भरत स्तूप के ऐसे साक्ष्य आपको देखने को मिलेंगे। सेम इसमें भी।
इसका जो आ, बताया जाता है कि सेम वही इसमें जो है अंड होता है, आप देखेंगे इसमें अंड होता है, इसके ऊपर आपका हर्मिका होता है, यष्टि होता है, फिर इसके बाद तीन छत्र होते हैं, आपका ये प्रदक्षिणा पथ होता है, ठीक है, यहाँ पर आपकी वेदिका होती है, इसके बाद ये तोरण होता है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर भी मिलेंगी क्योंकि स्तूप का सेम स्ट्रक्चर है, अलग अलग शासनकाल में अलग अलग सामग्रियों का इस्तेमाल किया गया, लेकिन स्ट्रक्चर आपको कुछ कुछ सेम देखने को मिलेगा। इसमें भी वेदिका पर मूर्तियों का अंकन किया गया है, है ना, कलाकृतियां तो दिखाएंगे, सिंपल थोड़ी ना ला के रख देंगे, उसमें बताएंगे कैसे कि क्या उस समय पे था, हम जैसे लोगों को कैसे पता चलेगा, या आने वाली जनरेशन को। अब जैसे आपका पार्लियामेंट बन रहा है तो उसमें कुछ कुछ चीज़ें ऐसी खुदाई या फिर कुछ कुछ चीज़ों का ऐसे अलंकरण किया जा रहा होगा ताकि आने वाली पीढ़ी उसको देखे और अज्यूम करे कि अच्छा इस वक्त में ये जो है कलाकृतियाँ थी, इस समय पे ये कार्य हुआ करते थे, तो उसको उजागर किया गया है। सेम इस तरह से यहाँ भी है, ठीक है, जैसे कमल की डिजाइन, कहीं कहीं पर यक्ष की प्रतिमा, ये यक्ष और यक्षिणी बहुत बार आप सुनते होंगे, तो ये कहते हैं भगवान शिव की जो है ये जादुई एक तरह से कथाएं हैं, और इसमें यक्ष और यक्षिणी उनके एक तरह से कह सकते हैं कि बोलते नहीं सेवक टाइप उस तरह से थे, तो उनको यक्ष और यक्षिणी की प्रतिमाएं भी यहाँ दी गई। गाँव का जीवन उस समय पे कैसा जीवन काल था, गाँव की क्या परिस्थितियां थी, उसको भी यहाँ पर उजागर किया। लक्ष्मी, भाई वहां पर लक्ष्मी, हाथी, हिरण, मोर, किन्नर, मतलब आप समझिए जरा उस वक्त में भी उस चीज को स्वीकारा गया था, जहां पर आज इस चीज को स्वीकारने के लिए मात्र कितने कानून और ये सब चीजों की बात की जा रही है, तो अपने आप में ये प्रश्न चिन्ह बन जाता है, ठीक है। इत्यादि की डिजाइन को वहां पर उकेरा गया है। जैसे जैसे आप बच्चों साउथ के, अगर मैं बात करूँ, इससे इतर मैं बात कर रही हूँ, साउथ के मंदिरों में आप जब देखेंगे ना, जब हम मंदिर स्थापत्य बच्चों पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है वो भी, तो उसमें देखेंगे कि मंदिरों की भव्यता बताती है कि वहां का शासक कितना सक्षम था, मंदिरों की भव्यता बताती है वहां का रहन सहन कैसा था, मतलब पूरे मंदिर की कलाकृतियां आपको उस समय की परिस्थितियों के बारे में बयां कर देंगी। तो वही चीज यहाँ की गई है, ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया। नेक्स्ट मूव करते हैं, नेक्स्ट हमारा भरत के बाद आएगा अब आपका अमरावती स्तूप, ठीक है। तो अमरावती स्तूप आप देखते हैं यहाँ पर, जैसे आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में स्थित है, और इसे कर्नल मकंजी ने 1797 ईस्वी में इसका पता लगाया था। तो किसने किसका पता लगाया, किसके शासनकाल में, ध्यान रखना, वहां से प्रश्न पूछ लिया जाता है। इसका निर्माण सातवाहन और इक्ष्वाकु शासकों द्वारा करवाया गया था, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि सातवाहन इक्ष्वाकु शासकों द्वारा इसका निर्माण कराया गया था अमरावती स्तूपों का। बाकी का आपने देखा था अलग शासकों के द्वारा हुआ था। ये स्तूप चूना पत्थर और संगमरमर से आच्छादित किया गया था। अब यहाँ पर थोड़ा सा ट्रेंड बदला, यहाँ पर अब पाषाण से अमरावती स्तूप का निर्माण ना करके संगमरमर से किया गया, जैसे हमने ताजमहल में देखा था, ठीक है। और आप यहाँ एक चीज और देखेंगे।
इसमें जो यहाँ पर कलाकृतियाँ की गई हैं, इसमें आपको कमल के फूल की कम, जो है कलाकृतियाँ भी देखने को मिलेंगी, जैसे अभी आप पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप ये देख रहे हैं ना, इसमें लंबी दुबली पतली और लंबी दुबली पतली जो पुरुष और नारियों की यहाँ पर जो प्रतिमाएं हैं, यहाँ पर उनकी जो भाव भंगिमाओं को प्रदर्शित किया गया है। यहाँ से प्रश्न पूछा गया था, आप यकीन नहीं करेंगे, अमरावती की ये जो कलाकृतियां हैं इससे पूछा गया था कि लंबी दुबली पतली ये जो आकृतियां मिली हैं, जो इस तरह से उनका चित्रांकन मिला है, मूर्ति मिली है, कहाँ किस स्तूप से मिली है, तो अमरावती से मिली है। पीसीएस में भी पूछा गया प्रश्न है, ध्यान रखिएगा, सिर्फ पिक्चर्स की कलाकृतियों में मत खो जाइए, प्रश्न भी आएगा, ये दिमाग में रखना है आपको, ठीक है। इसके बाद वेदिका खंभों पर माला पहने देवताओं, इसके जो खंभ वगैरह खंभे वगैरह जो है इसमें माला पहने आप देखेंगे कि देवी देवताओं, बोधि वृक्ष और स्तूप, धर्मचक्र, बुद्ध के जीवन और जातक कथाओं से संबंधित चित्र उकेरे गए हैं। अब ये प्रश्न, ये जो चित्र है इसका क्या मतलब है यहाँ पर, तो ये जो चित्र यहाँ पर है ये जातक कथा है, मतलब बुद्ध के पूर्व जीवन से संबंधित यहाँ पर चित्रों के द्वारा उसको कहानी को जो है उकेरा गया है। तो यहाँ पर इस तरह की चित्रकारी भी आपको देखने को मिली है, ठीक है। तो यहाँ पर जीवन जातक कथाओं को भी बनाया गया है, इसलिए मैंने इस पिक्चर को दिखाया ताकि आप थोड़ा सा उसको जो है कनेक्ट कर पाए, शब्दों को चित्रों के द्वारा कनेक्ट करें और फिर उसको समझ पाए, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गया बच्चों। तो ये सारी चीजें यहाँ पर हुआ करती थी, है ना, यहाँ पर समझ गए आप। इसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं हम, अगला बढ़ते हैं धमेक स्तूप। तो धमेक स्तूप और फिर आपका आ जाता है यहाँ पर धर्मराज का स्तूप। तो धमेक स्तूप ये वाराणसी के निकट sarnath में स्थित है और अशोक के काल में ही इसको बनवाया गया था और कहते हैं कि इसको इतनी बार बनवाया गया लेकिन फिर भी आज भी ये अधूरा है। और गुप्त काल की खूबसूरत नक्काशी आपको फूलों के द्वारा यहाँ पर, अब देखिए बहुत जर्जर अवस्था में हो गया तो नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर फूलों की आकृति भी गुप्त काल के जो विशेष तरह के फूल होते थे उनकी आकृति आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, ठीक है। वर्तमान में संरचना गुप्त काल की है, अशोक ने बनवाया था, लेकिन गुप्त काल की ये संरचना है, उसको कई बार बनवाया गया लेकिन आज भी ये कंप्लीट नहीं हो पाया है, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। दूसरा आपका धर्मराजिका स्तूप, कहते हैं कि पहली बार जो है अशोक ने बुद्ध के पहले उपदेश की स्मृति में इसको बनवाया था, कि इसको धर्मराजिका स्तूप को, और ये भी sarnath में स्थित है, मुख्यतः अशोक ने बनवाया था। तो मुख्यतः अशोक जो है उन्होंने काफी कार्य निर्माण इसका कराया था स्तूपों का, लेकिन जैसे जैसे शासक है उन्होंने अपने तरीके से इसको तुड़वा के अपनी वाहवाही बटोरने के लिए कह सकते हैं सिंपल भाषा में उसको अलग अलग तरीके से उसका निर्माण कराया और अपने बारे में उसको वहां पर अपनी कहानियों को अपने तरीके से वहां पर गढ़ना शुरू किया। फिलहाल आज का वीडियो यहीं तक था और यहाँ पर कोई भी चीज़ अगर आपको नहीं समझ आई तो आप पूछ सकते हैं। और जैसा मैंने बताया था कि जब सारे लेक्चर्स हो जाएंगे तो मेंस आंसर राइटिंग भी आपको कराई जाएगी, ठीक है। इसका पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और अगर कोई चीज़ पूछनी हो तो बेझिझक आप पूछ सकते हैं। देखिए अभी समय है बिल्कुल लग जाने का, जुट जाने का, जो 2023 के लिए पेपर दे रहे हैं ना, तो बिल्कुल जुट जाइए अभी, साथ साथ में पीडीएफ के साथ अपने नोट्स बनाइए, कोई चीज़ नहीं समझ आती तो पूछिए। बाकी बातें जो है वो बाद में जीवन भर होती रहेंगी। बहुत से बच्चे क्या करते हैं ग्रुप में ऐसे ही डिस्कशन चल रहा है। पढ़ाई से संबंधित कोई चर्चा करिए, कोई विषय चूज करिए, उस पर डिस्कस करिए, वन ऑन वन बात करिए उस पर, ना कि हाय हाय हेलो करिए, तो जीवन भर चलेगा। अभी समय है लक्ष्य को अपने थोड़ा सा ध्यान में रखकर काम किया जाए। तो ये नोट्स बना लीजिए, कोई चीज़ नहीं समझ आती है तो अब आप पूछ सकते हैं। अपना ध्यान रखिए, जो भी लेक्चर्स आ रहे हैं टाइम से देखते रहें। अभी तक नहीं उठे हैं तो सो के उठ जाइए, सवेरा हो चुका है, वैसे भी और ऐसे भी। चलिए अपना ध्यान रखें, जल्द मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.